नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे। आज मैं कक्षा दो में व्याकरण पढ़ाऊँगी। पहले मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाऊँगी, उन्हें देखने के बाद आपको समझ में आएगा कि आज हम लोग क्या पढ़ेंगे। ठीक है, तो चले और उन चीज़ों को देखें। चलिए बच्चों, आप लोग देख रहे हैं यहाँ बहुत सारी चीज़ें रखी हैं। देखिए, एक फूल, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फूल, एक सिक्का और बहुत सारे सिक्के, अनेक सिक्के। उसी तरह से एक कलम, बहुत सारी कलमें, एक दवाई, अनेक दवाइयाँ, एक टॉफ़ी, दो टॉफ़ी, अनेक टॉफ़ियाँ, एक पेंसिल, अनेक पेंसिलें, एक पत्ता, अनेक पत्ते। तो बच्चों, आपने इन चीज़ों को देखा ना, तो आपको इन चीज़ों को देख के समझ में आ गया होगा कि आज हम क्या पढ़ेंगे, एक और अनेक, यानी कि वचन। तो चलिए अब हम बुक के माध्यम से पाठ को पढ़ना शुरू करते हैं। बच्चों, अब हम वचन पढ़ेंगे। वचन को इंग्लिश में नंबर कहते हैं। अभी मैं आपको एक चित्र दिखाने जा रही हूँ जिसमें एक और अनेक चित्र दिए हुए हैं। चित्र एक में आप देखेंगे एक पुष्प, एक वृक्ष, एक तितली और एक सूरज और एक चंदा। और चित्र दो अनेक में तीन पुष्प, छह वृक्ष, सात तितलियां और अनेक तारे। तो अभी आपने देखा कि चित्र संख्या एक में प्राणियों या वस्तुओं की संख्या एक है, जबकि चित्र संख्या दो में प्राणियों और वस्तुओं की संख्या एक से अधिक है। तो जिन शब्दों से हमको संख्या का पता चलता है उसे हम वचन कहते हैं। आइए अब हम वचन की परिभाषा पढ़ेंगे। अब हम वचन की परिभाषा पढ़ने से पहले जो चित्र अभी आपने देखे हैं उनके बारे में कुछ और जानेंगे। उसके बाद फिर हम वचन की परिभाषा और उसके भेद के बारे में जानेंगे। चलिए, दिए गए चित्रों में बाईं ओर एक पुष्प, एक वृक्ष, एक तितली, एक सूरज व एक चंदा दिखाए गए हैं।
और दाईं ओर एक से अधिक पुष्प, वृक्ष, तितलियाँ व तारे दिखाए गए हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हमने बाईं ओर एक पुष्प को देखा, एक वृक्ष को देखा, एक तितली को देखा, एक सूरज को देखा और एक चंदा को देखा तथा दाईं ओर मतलब अपने राइट साइड में हमने तीन पुष्प देखे, छह वृक्ष देखे, सात तितलियाँ देखी और अनेक तारे देखे। तो बच्चों, बाईं ओर मतलब लेफ़्ट साइड, तो बाईं ओर हमें सभी वस्तुओं के संख्या में एक के होने का पता चल रहा है, अतः वे एक वचन है। दाईं ओर वस्तुओं की संख्या में एक से अधिक होने का पता चलता है, अतः वे बहुवचन है। चलिए अब हम वचन की परिभाषा पढ़ेंगे। वे शब्द जिनसे संज्ञा के एक अथवा अनेक होने का पता चलता है उन्हें वचन कहते हैं। एक बार और दोहराएँगे। वे शब्द जिनसे संज्ञा के एक अथवा अनेक होने का पता चलता है उन्हें वचन कहते हैं। हिंदी में वचन के दो प्रकार होते हैं, एक वचन जिसको हम सिंगुलर नंबर कहते हैं, बहुवचन जिसको हम प्लूरल नंबर कहते हैं। अब हम एक वचन के बारे में पढ़ेंगे। एक वचन, जिन शब्दों से उनके संख्या में एक होने का पता चलता है वे एक वचन कहलाते हैं, जैसे तारा, लड़का, बकरी, तितली आदि। दूसरा बहुवचन, जिन शब्दों से उनके संख्या में एक से अधिक होने का पता चलता है उन्हें बहुवचन कहते हैं, जैसे तारे, लड़के, बकरियाँ, तितलियाँ आदि। अभी हमने वचन के भेदों को सिर्फ पढ़ा है और उसके उदाहरणों को भी पढ़ा, लेकिन अब हम वचन के भेद जो हैं उनको चित्रों के माध्यम से जानते हैं। चलिए, अभी मैंने आपको बताया था कि वचन के दो भेद होते हैं, एक वचन और बहुवचन। अब इसकी परिभाषा को हम एक बार और दोहराएंगे। एक वचन शब्द के जिस रूप से संख्या में उसके एक होने का बोध हो उसे एक वचन कहा जाता है। जैसे देखिए, केला, टोपी, चादर, मक्खी। यहाँ पर केला भी एक है, टोपी भी एक है, चादर भी एक है और मक्खी भी एक है। इसी तरह से हम कुछ और उदाहरणों को देखेंगे। ताला, पौधा, छात्रा, कली, चाबी, पुस्तक, सहेली, चुईया, छाता, कन्या, भैंस, रात। तो अभी हमने देखा एक वचन शब्द के जिस रूप से संख्या में उसके एक होने का बोध होता है, उसे हम एक वचन कहते हैं और हमने उनको पिक्चर के माध्यम से उनके उदाहरण देखे। अब हम बहुवचन को देखेंगे। अभी हमने पहले भी बहुवचन की परिभाषा पढ़ी थी, अब एक बार और दोहराएँगे। बहुवचन शब्द के जिस रूप से संख्या में उसके एक से अधिक होने का बोध हो, उसे बहुवचन कहा जाता है। बोध का मतलब होता है पता चलना। तो यहाँ पर बहुवचन के उदाहरण देखिए चित्रों के माध्यम से। केले, टोपियाँ, चादरें, मक्खियाँ। एक वचन में हमने देखा एक केला, बहुवचन में तीन केले। एक टोपी, दो टोपियाँ। एक चादर, दो चादरें। एक मक्खी, चार मक्खियाँ। अब हम बहुवचन के कुछ और उदाहरण देखेंगे। ताले, पौधे, छात्राएँ, कलियाँ, चाबियाँ, पुस्तकें, सहेलियाँ, चुईयाँ, छाते, कन्याएँ, भैंसे, रातें। अब हम कुछ एक वचन और बहुवचन शब्दों के उदाहरण देखेंगे। एक वचन, बहुवचन। एक वचन कमरा, बहुवचन कमरे। पंखा, पंखे। लड़का, लड़के। कुत्ता, कुत्ते। चूहा, चूहे। पौधा, पौधे। मुर्गा, मुर्गे। पत्ता, पत्ते। केला, केले। थैला, थैले। बच्चा, बच्चे। तोता, तोते। उसी तरह से फिर से हम एक वचन और बहुवचन करेंगे। यात्रा, यात्राएँ। कविता, कविताएँ। माला, मालाएँ। कथा, कथाएँ। चिड़िया, चिड़ियाँ। चाबी, चाबियाँ। रानी, रानियाँ। गाड़ी, गाड़ियाँ। दवाई, दवाइयाँ। मिठाई, मिठाइयाँ। सब्जी, सब्जियाँ। बिल्ली, बिल्लियाँ। पुस्तक, पुस्तकें। आँख, आँखें। रात, रातें। बात, बातें। गेंद, गेंदें। कलम, कलमें। चादर, चादरें। फाँक, फाँकें। साख, साखें। कमीज़, कमीज़ें। पेंसिल, पेंसिलें। बहन, बहिनें। तो बच्चों, आज हमने व्याकरण में वचन पढ़ा। वचन का मतलब होता है संख्या। तो इसमें हमें कुछ चीज़ें याद रखनी है जिनको मैं एक बार और दोहराऊंगी कि वचन किसे कहते हैं, वचन के कितने भेद होते हैं। तो वे शब्द जिनसे उनकी संख्या का बोध होता है उन्हें वचन कहते हैं। हिंदी में वचन दो होते हैं, एक वचन और बहुवचन। संख्या में एक होने का बोध कराने वाले शब्द एक वचन होते हैं। संख्या में एक से अधिक होने का बोध कराने वाले शब्द बहुवचन होते हैं। तो बच्चों, मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये पाठ समझ में आ गया होगा। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। God bless you.